अब जिस टाइप ऑफ रिटेलर को हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है हमारे पास Factory outlet. ये एक नॉर्मल रिटेलर है जिसको हम आम नियर बाय लोकेलिटीज़ के अंदर बहुत अच्छे तरीके से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। नॉर्मली इस तरह का रिटेलर एग्जिस्ट करता है, ऑपरेट करता है, जिसको कंपनी डायरेक्टली मैन्युफैक्चरर खुद ऑपरेट कर रहा होता है, और ये इसीलिए नॉर्मली मैन्युफैक्चरर ऑपरेटेड आउटलेट्स भी कहलाते हैं। ज़्यादातर इस तरह के जो Factory आउटलेट्स हैं यहाँ पर प्रोडक्ट प्राइसिंग आपको बहुत ज़्यादा कंपेटिटिव मिलेगी, और इस तरह के नॉर्मली जो Factory आउटलेट्स हैं ये नॉर्मली फैक्ट्री या मैन्युफैक्चरिंग एरिया के बिल्कुल साथ एरिया के अंदर आपको नज़र भी आते हैं। नॉर्मली कंपनीज़ में जब हम Factory आउटलेट्स के हवाले से बात करते हैं तो आपको कंपनी स्पेसिफिकली अपनी प्रोडक्ट को सेल करने के लिए to from the factory outlets वो ज़रूर इंट्रोड्यूस करती है, और उसमें कई कंपनीज तो स्पेसिफिकली टारगेट करती हैं कि they want to sell to their employees, कई कंपनीज टारगेट करती हैं they want to sell to the nearby localities, और ऑब्जेक्टिव उसमें एक ही है इस तरह के Factory outlet का कि आप एंड कंज्यूमर को फैसिलिटेट करें। Factory outlet का पुराना कॉन्सेप्ट ये था कि वो सिर्फ ब्रिक एंड मॉर्टर स्टोर यानी कि फिजिकल स्टोर्स की सूरत में एग्जिस्ट करता था, लेकिन आज के दिन में there are lot of examples जहां पर हमारे पास Factory आउटलेट्स ऑनलाइन स्टोर्स की सूरत में भी मौजूद हैं। So they are both kind of possibility है कि जहां पे हमारे पास it can be a brick and mortar store also और it can be an online store also. तो कंपनी मैन्युफैक्चरर अगर खुद सेल कर रहा है, ऑपरेट कर रहा है इस तरह के स्टोर्स को, तो yes they can sell their products in these particular stores. और ऑब्जेक्टिव इस तरह के स्टोर्स के अंदर नॉर्मली यही होता है हमारे पास कि जब कंपनी सेल कर रही होती है तो कंपनी मिडल मैन को एलिमिनेट कर रही होती है, क्योंकि डायरेक्टली मैन्युफैक्चरर या रीट उस टाइम पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर आके खुद रिटेलर बन जाता है। तो जहाँ पर मैन्युफैक्चरर रिटेलर हो तो वहाँ पर तमाम तरह के मिडल मैन, वो बेशक स्पेसिफिकली अगर मैं बात करूँ डिस्ट्रीब्यूटर है, अगर मैं बात करूँ वो होलसेलर है, वो एक्चुअली आइडियली एलिमिनेट हो जाते हैं। नॉर्मली नॉन फूड केसेस के अंदर आपको Factory आउटलेट्स का कॉन्सेप्ट नज़र आएगा, यानी कि शूज़ की कैटेगरी के हवाले से, यानी कि क्लोथिंग कैटेगरी के हवाले से, यानी कि मे बी बैगेज के हवाले से, लगेज के हवाले से, यानी कि सीजनल आइटम्स के हवाले से। तो तकरीबन इस तरह के प्रोडक्ट कैटेगरीज के ऊपर जो कि नॉन फूड बेस्ड है, नॉन फूड कैटेगरीज हैं, वहाँ पर ज़्यादातर आपको ये फैक्ट्री कॉन्सेप्ट का, Factory outlet का, फैक्ट्री रिटेलर का कॉन्सेप्ट नज़र आएगा। नॉर्मली इस तरह के आउटलेट्स के ऊपर, क्योंकि अगेन कॉन्सेप्ट वही है कि price is the major point, तो यहाँ पर भी प्रोडक्ट की सप्लाईज इरेगुलर रहेंगी। ऐसा नहीं होगा कि you will find consistency in the assortment. जो प्रोडक्ट मौजूद होगी जो कि मे बी उसी क्वालिटी, उसी क्राइटेरिया के ऊपर, जिस तरीके जब हम बात करते हैं, बेशक वो ओवर रन प्रोडक्ट है, बेशक वो ओल्ड एज स्टॉक का प्रोडक्ट है, पुराना प्रोडक्ट है, ऑफ सीजन प्रोडक्ट है, उसके ऊपर कोई थोड़ा सा डिफेक्टिव प्रोडक्ट है, तो इस तरह के प्रोडक्ट जो हैं वो नॉर्मली आपको नज़र आएंगे जब हम Factory आउटलेट्स की असॉर्टमेंट की बात करते हैं। मैं आपके सामने अगर शेयर करूं कि नॉर्मली इस तरह के एरियाज़ के अंदर, जिस तरह अगर मैंने फिजिकल स्टोर्स की बात की तो आपको नज़र आएगा कि Factory outlet उस पर्टिकुलर लोकेलिटी के अंदर जहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग सेटअप है वहीं पे लगा हुआ है। इसी तरीके से बहुत सारे आज के दिन में स्टोर्स हैं, Factory आउटलेट्स हैं, जो कि एक स्पेसिफिक मार्केट्स के अंदर भी एग्जिस्ट करते हैं। जिस तरीके से मैं अगर बात करता हूँ, अगेन मैंने लास्ट एग्जांपल के अंदर भी इकबाल टाउन की मार्केट की बात की, जब हम ऑफ प्राइस चेन स्टोर्स की बात कर रहे थे, तो Factory outlet का कॉन्सेप्ट भी लाहौर की इस तरह की एक मार्केट के अंदर एग्जिस्ट करता है और ऑलमोस्ट इन एवरी सिटी इस तरह के मार्केट्स मौजूद हैं पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट के अंदर, इंडियन कॉन्टेक्स्ट के अंदर, चाइना कॉन्टेक्स्ट के अंदर, ऑलमोस्ट ऑल एशियन कॉन्टेक्स्ट के अंदर आपको वो मार्केट्स नज़र आएंगी कि जो कि Factory outlet ऑपरेटेड आउटलेट्स के ऊपर डिपेंड करती हैं, बेस करती हैं। यानी कि वहाँ पर almost every non food company has its own factory outlet. मैं अब आपसे इसकी कुछ एग्जाम्पल्स को शेयर करने लगा हूँ। जिस तरीके से फेमस एग्जाम्पल हमारे पास बाटा के Factory outlet की है, या सर्विस के Factory outlet की है, या स्टाइलो के Factory outlet की है, मेट्रो शूज़ के Factory outlet की है। ये वो तमाम एग्जाम्पल्स हैं जो कि एक बेसिक आपको पता है शूज़ की इंडस्ट्री के अंदर, जैसा मैंने बताया कि मेजरली नॉन फूड डिपेंडेंट होता है Factory outlet, तो आपको नज़र आएंगी। प्राडा की इंटरनेशनल एग्जांपल हमारे पास है, पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट के अंदर आउटफिटर की एग्जांपल है, केसरिया की एग्जांपल है, they have their factory outlets. अब एक they have their routine outlets, normal outlets, normal retail outlets, और इसी तरीके से they have factory outlets. तो हम स्पेसिफिकली यहाँ बात कर रहे हैं Factory आउटलेट्स के हवाले से। तो आउटफिटर के Factory आउटलेट्स मौजूद है, प्राडा का Factory आउटलेट्स मौजूद हैं, इसी तरीके से केसरिया के Factory आउटलेट्स मौजूद हैं। हमारे पास एग्जांपल्स के अंदर हैं तो चारकोल की Factory आउटलेट्स मौजूद हैं। लिवाइस एक बहुत नोन एग्जांपल है पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट के अंदर। मेजॉरिटी ऑफ द लोग ज़्यादातर Factory आउटलेट्स को प्रेफर करते हैं बाय करने के लिए प्रोडक्ट्स को, लिवाइस के कॉन्टेक्स्ट के अंदर स्पेशली। ब्रेकआउट की अगर हम बात करते हैं तो Breakout has its own again इसी तरीके से Factory आउटलेट्स, कलर्स का Factory outlet अलग है, और इसी तरीके से मल्टीपल ब्रांड्स जो कि अपने प्रोडक्ट को सेल कर रहे हैं, मल्टीपल मैन्युफैक्चरर्स जो कि प्रोडक्ट को सेल कर रहे हैं, नॉर्मली दे प्रेफर कि वो Factory आउटलेट्स के थ्रू भी कस्टमर्स को टारगेट करें। तो जितनी एग्जांपल्स हमने डिस्कस की हैं अभी आपके सामने, ये वो तमाम एग्जांपल्स हैं जो कि आपको हेल्प कर रही हैं इस कॉन्सेप्ट को समझने में, जो कि बड़ा सिंपल आसान सा कॉन्सेप्ट है कि प्रोडक्ट को सेल करना है टू दी एंड कंज्यूमर, और नॉर्मली ये प्रोडक्ट कैटेगरीज हैं नॉन फूड बेस्ड। इसमें ऑब्जेक्टिव यही है कि आपके पास प्राइसेस बहुत अच्छी होनी चाहिए, और मैन्युफैक्चरर का टारगेट इसमें क्या है, जो कि at the same time retailer है, उसका टारगेट क्या है इस तरह के तरह के प्रोडक्ट्स के ऊपर कि वो अपनी बी कैटेगरी प्रोडक्ट को या वो अपनी ओल्ड स्टॉक प्रोडक्ट को किसी ना किसी तरीके से, ऑफ सीजन प्रोडक्ट को किसी ना किसी तरीके से लिक्विडेट कर दे। और अगर वो करने में कामयाब हो जाता है तो ऑफ कोर्स रिटेलर का अपना ऑब्जेक्टिव मीट होता है और कस्टमर का ऑब्जेक्टिव भी मीट होता है, बिकॉज वो एक अच्छा प्राइस पॉइंट, एक अच्छी क्वालिटी प्रोडक्ट जो है वो देख रहा होता है। तो ये एग्जाम्पल्स को रिकॉल कीजिए, ये आपको हेल्प करेंगे इस कॉन्सेप्ट को और बेहतर तरीके से अंडरस्टैंड करने के लिए।